नमस्कार दोस्तों, Learn With RJ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय ने सेकंड, फोर्थ और सिक्स्थ सेमेस्टर की परीक्षाओं के टाइम टेबल को, सम सेमेस्टर की परीक्षाओं के टाइम टेबल को फाइनली जारी कर दिया है। जैसा कि आप यदि नोटिस और सर्कुलर वाले सेक्शन में जाएंगे आप, तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे आपको एक नोटिफिकेशन दिखाई देगा कि सत्र 2023-24 के स्नातक एवं परास्नातक छात्रों के सम सेमेस्टर की परीक्षा की संशोधित समय सारणी, और ये समय सारणी जो है आज 5 अप्रैल को यहाँ पे अपलोड की गई है, यानी ये लेटेस्ट है। तो परीक्षा कार्यक्रम जारी हो गया है। यदि आपने पहले कहीं और अनऑथेंटिक सोर्स से कोई भी टाइम टेबल डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रखा हुआ है तो कृपया उसे एकदम डिलीट मार दीजिए। वो परीक्षा टाइम टेबल का बहुत सारा डेटा जो है चेंज हो चुका है। यदि वो अपने पास आप रखेंगे तो हमेशा कंफ्यूज रहेंगे। आप इस लेटेस्ट फाइल को यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, व्यू बटन पे क्लिक कीजिए, आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। और इसका लिंक मैं, अ, कमेंट में दे भी दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए अब परीक्षा कार्यक्रम को समझ लेते हैं। यहाँ पे परीक्षा नियंत्रक की ओर से ये नोटिस जारी की गई है। 4 तारीख की डेट है, अपलोड हुआ है 5 तारीख को। विश्वविद्यालय एवं संबद्ध महाविद्यालयों की सेमेस्टर प्रणाली 2023-24 के अंतर्गत स्नातक एवं परास्नातक प्रोग्राम में सम सेमेस्टर की परीक्षाएं पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस, पंद्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस से प्रारंभ होंगी। संशोधित परीक्षा समय सारणी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो इस समय सारणी को यदि आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जितने भी पीजी कोर्सेज हैं इनके एग्ज़ाम 15 अप्रैल को शुरू हो रहे हैं और एक मई, एक मई तक ये एग्ज़ाम चल रहे हैं। 15 अप्रैल से 1 मई के बीच में जितने भी पीजी कोर्स हैं, चाहे MA हो गया, M.Sc हो गया, M.Com हो गया, इन सारे कोर्सेज की, इसके अलावा भी जो भी कोर्सेज हैं, इन सारे कोर्सेज की परीक्षाएं 15 अप्रैल से 1 मई के बीच में समाप्त हो जा रही हैं। कुछ परीक्षाएं 24 अप्रैल को ख़त्म हो रही हैं, कुछ 27-28 अप्रैल को ख़त्म हो रही हैं और एक आध सब्जेक्ट की परीक्षा 1 मई तक चलेगी। यानी पीजी की परीक्षाएं पहले कराई जा रही हैं 15 अप्रैल से 1 मई के बीच में। परीक्षा का टाइमिंग दो पाली में रखा गया है। पहली पाली आपकी है 8 बजे से 11 बजे तक और दूसरी पाली है 1 बजे से 4 बजे तक। ठीक है, तो, तो आपकी परीक्षा किस पाली में पड़ रही है ये आपको टाइम टेबल में ही देखना पड़ेगा। कुछ सब्जेक्ट की सेकंड पेपर की परीक्षा शाम की पाली में है, कुछ पेपर ऐसे भी हैं जिसमें फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा जो है सेकंड पाली में रखी गई है। ये मिला जुला है, तो इसलिए आपको किस पाली में आपकी परीक्षा है आपको स्वयं देखना पड़ेगा। पीजी की परीक्षा जो है 3 घंटे की है और 3 घंटे की परीक्षा का होने का मतलब है कि आपका पैटर्न जो है एग्ज़ाम का आपका पैटर्न रिटर्न होगा, रिटर्न एग्जाम आपको देना होगा, लिखने वाले क्वेश्चन आएंगे, वो सारे क्वेश्चन आपको करना है। पूरा का पूरा सिस्टम दिसंबर 2023 में जो exam pattern फॉलो किया गया था उसी के आधार पे आपकी सारी परीक्षाएं होंगी। यदि आप देखना चाहते हैं कि दिसंबर 2023 में परीक्षा पैटर्न क्या था तो इसका वीडियो मैंने दिसंबर में डाला था, आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके उस पर्टिकुलर वीडियो को देख सकते हैं। तो ये तो हो गई बात पीजी की। अब देखिए यूजी की यदि बात करें तो यूजी की परीक्षाओं में BBA, इसके बाद आपका BHMCT, BJMC और बीसीए जैसे कुछ कोर्सेज हैं जिनकी परीक्षा जो है रिटर्न होगी और इनका भी टाइम जो है तीन घंटे का रखा गया है। BBA, BCA, BJMT जैसे कुछ कोर्सेज हैं जो बैचलर कोर्स हैं, लेकिन इनका परीक्षा टाइम तीन घंटा रखा गया है, तो इसका भी आपका रिटर्न पेपर होना है। ठीक है, ये सब व्यावसायिक कोर्स हैं इसलिए इनका रिटर्न पेपर होगा और इनकी परीक्षाएं एक मई से सात मई के बीच में या आठ मई के बीच में आप देख सकते हैं यहाँ होने की बात कही गई है। जो रेगुलर बैचलर कोर्सेज हैं जैसे BA, B.Com, B.Sc, तो BA की परीक्षा आपकी 25 तारीख से चालू हो रही है और ये जब आप टाइम टेबल पूरा देखेंगे तो आप देखेंगे कि 7 जून तक, यानी 25 अप्रैल से 7 जून के बीच में परीक्षाएं हो रही हैं। इसमें से ज़्यादातर UG कोर्सेज की परीक्षाएं आपका 17-18 मई तक ख़त्म हो जा रही हैं। केवल BA के कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जिनकी परीक्षाएं 7 जून तक चलेंगी। अब बैचलर लेवल की परीक्षा यानी कि BA, B.Com, B.Sc की परीक्षा के लिए परीक्षाएं जो है तीन पाली में ली जा रही हैं। पहली पाली है आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक, ठीक है। दूसरी पाली है ग्यारह बजे से साढ़े बारह बजे तक और तीसरी पाली है दो बजे से साढ़े तीन बजे तक, ठीक है। तीन पाली में यह परीक्षा हो रही है, हर पाली डेढ़ घंटे की है। डेढ़ घंटे का टाइम निर्धारित करने का मतलब है कि आपका पेपर ऑब्जेक्टिव ही होना है। ऑब्जेक्टिव का मतलब है कि आपके पेपर में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे और इन्हें आपको सॉल्व करना होगा। और ये mcqs का पैटर्न क्या होगा इसके बारे में भी मैंने दिसंबर 2023 में एक वीडियो बनाया था न्यू exam pattern का, वो वीडियो जाकर आप देख सकते हैं। उसमें सारा डिटेल दिया हुआ है कि मेजर पेपर्स के नंबर किस तरीके से डिवाइड होंगे, माइनर पेपर के नंबर किस तरीके से डिवाइड होंगे और कितने क्वेश्चन आएंगे, ये सारी बातें उसमें बताई गई हैं। अब यहाँ पे आप देखें यदि B.Com का शेड्यूल, तो B.Com सेकंड सेमेस्टर की परीक्षाएं जो है तीस तारीख से चालू हो रही हैं, छः तारीख तक चलेंगी और सेकंड सेमेस्टर के लिए दो बजे से साढ़े तीन बजे तक की पाली का समय रखा गया है।
फोर्थ सेमेस्टर की यदि बात करें तो ये भी परीक्षाएं तीस तारीख से छः तारीख तक चलने वाली हैं, ग्यारह बजे से साढ़े बारह बजे तक, यानी सेकंड पाली का समय रखा गया है। B.Com सिक्स्थ सेमेस्टर के लिए सुबह की पाली रखी गई है आठ बजे से साढ़े नौ बजे वाली। ये परीक्षाएं तीस तारीख से चालू होकर ग्यारह मई तक चलनी है, क्योंकि सिक्स्थ सेमेस्टर में बहुत सारे ऑप्शनल पेपर हैं, इसलिए ये डेट बढ़ गया है। अब ऑप्शनल पेपर में यदि आपको एक पेपर आपको चूज करना है तो किसी पर्टिकुलर दो दिन आपकी परीक्षाएं पड़ेंगी। बाकी जो रेगुलर पेपर हैं, कंपलसरी पेपर हैं, वो आपके तीस तारीख से तीन तारीख तक चलने वाले हैं। तो आप लोग अपने एग्ज़ाम की तैयारी अब अच्छे से चालू कर दीजिए। exam_pattern देखना हो तो वैसे तो आप सभी एग्ज़ाम दिए हुए हैं, जानते ही होंगे। यदि आपको कुछ भूल पड़ रही हो, कुछ और जानकारी चाहते हो तो मेरे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके exam_pattern दिसंबर 2023 का जो वीडियो है उसे देख लीजिए। सेम वही exam_pattern इस बार भी रहने वाला है। यहाँ पे एक बात और है कि अभी आपके माइनर पेपर का परीक्षा कार्यक्रम इसमें नहीं दिया गया है, तो माइनर पेपर का परीक्षा कार्यक्रम हो सकता है कि अलग से आए और सत्रह मई के बाद इसकी परीक्षा होने की संभावना ज़्यादा है माइनर पेपर की, या हो सकता है जून में भी माइनर पेपर की परीक्षाएं हों। सत्रह मई के बाद परीक्षाएं कम हो जा रही हैं, केवल B.A की परीक्षा पड़ेगी, तो उस दौरान माइनर पेपर की परीक्षा कराई जा सकती है या फिर चुनाव के बाद जून में कराई जा सकती है। सही जानकारी जब माइनर पेपर का टाइम टेबल आ जाएगा तभी पता चल पाएगी, तब तक आपको वेट करना है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध हुआ होगा। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि इसी तरीके की नई-नई वीडियोज़ आपको मिलती रहें। धन्यवाद।